कहते हैं कि किस्मत कब किसका और कैसे साथ दे जाए कोई नहीं जानता। ऐसा ही वाकया महाराष्ट्र के पालघर में एक मछुआरे के साथ हुआ। दरअसल रोजाना की तरह चंद्रकांत इस बार भी समुद्र में मछली पकड़ने गया था, लेकिन इस बार किस्मत चंद्रकांत पर कुछ इस कदर मेहरबान हुई कि वो एक झटके में ही करोड़पति बन गया। दरअसल पालघर के चंद्रकांत अपने साथियों के साथ समुद्र में मछली पकड़ने गए थे। जब इन लोगों ने समुद्र में जाल फेंका तो सी गोल्ड कही जाने वाली दुर्लभ घोल मछलियां उनके जाल में फंस गई। उस दौरान चंद्रकांत की किस्मत इतनी अच्छी रही कि उनके जाल में एक दो नहीं बल्कि पूरी एक सौ सत्तावन घोल मछलियां एक साथ फंस गई, जिनकी कीमत बाजार में करोड़ों रुपए की है। मछलियों की पकड़ के बाद चंद्रकांत ने जब इन मछलियों की बोली लगाई तो उस दौरान चंद्रकांत ने हर एक मछली को पिचासी हजार रुपए में बेच दिया। जब सारी मछलियों की बिक्री हो गई तो चंद्रकांत ने देखा कि सारी मछलियां एक करोड़ तैंतीस लाख रुपए में बिक चुकी हैं। इतनी महंगी मछलियों की बिक्री देख अब आप कहेंगे कि आखिरकार इन मछलियों में ऐसा क्या था जो इतनी महंगी मछलियां बिकी हैं। तो आइए आपको बताते हैं कि आखिर ये मछलियां इतनी खास क्यों हैं। दरअसल घोल मछलियों का वैज्ञानिक नाम सी गोल्ड है। इन मछलियों का इस्तेमाल दवाइयां और कॉस्मेटिक बनाने की सामग्रियों में किया जाता है। यहां तक कि सर्जरी के दौरान इस्तेमाल में होने वाले धागे जो अपने आप गल जाते हैं वो भी इसी मछली के बनाए जाते हैं। थाईलैंड, इंडोनेशिया, जापान, सिंगापुर जैसे देशों में इन मछलियों की बहुत मांग है। आपको बता दें कि अब इन मछलियों को बहुत कम पाया जाता है, क्योंकि समुद्र में प्रदूषण की मात्रा बढ़ जाने के चलते अब ये मछलियां किनारे पर आसानी से नहीं मिलती हैं। इन मछलियों की तलाश में मछुआरों को समुद्र के बहुत अंदर तक जाना होता है। चंद्रकांत के मुताबिक इन मछलियों को यू पी और बिहार से लोग खरीदने आए थे, जिन्हें सारी मछलियां बेची गई है।